Hi guys, welcome to question bank craft. तो आज की वीडियो में हम हमारे laddu gopal जी की एक बहुत ही स्पेशल सी श्रृंगार वस्तु तैयार करने वाले हैं। और क्या आप सबको पता है कि ये क्या है? ये है शीशा यानी कि मिरर, जिसमें श्रृंगार करने के बाद आप अपने kanhaji को दिखा सकते हैं कि वो कैसे लग रहे हैं, वो कितने प्यारे तरीके से सजे हुए हैं या उनके भक्त ने उनको कितनी श्रद्धा से तैयार किया है। तो आज की वीडियो में इस मिरर को एक नया लुक देंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले कार्डबोर्ड के ऊपर मिरर के अकॉर्डिंग एक सर्कल मैंने ड्रॉ कर लिया और अब इसके बाद वन सेंटीमीटर के अकॉर्डिंग मैं इसकी बाउंड्री पर मार्क्स लगाना स्टार्ट कर रही हूँ। इसको इस तरीके से हमने ड्रॉ कर लिया है। अब सारी लाइंस को आपस में मैच करके एक परफेक्ट सर्कल बना लेंगे और नीचे इसको पकड़ने के लिए, ताकि आप इसको पकड़ के kanhaji का फेस इसमें आराम से दिखा सकते हैं उनको, उसके लिए मैंने ये इस टाइप का भी बनाया है। इसको हम प्रॉपरली अच्छे से कट कर लेंगे। कट करने के बाद ये इस तरीके का दिखाई देगा। अब इसका बेस थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग बनाना है क्योंकि इतना बड़ा मिरर हम इस पर लगाएंगे तो स्ट्रॉन्ग तो होना ही चाहिए। तो मैंने एक कार्डबोर्ड का पीस और लिया है जिस पे इसको ट्रेस करके कट करेंगे और जैसे ही ये कट होगा हम इन दोनों पीसेस को आपस में स्टिक करेंगे यूजिंग फेविकॉल। ऑल्सो गाइज, इतना यूनिक आइडिया है जो आपने आज से पहले कहीं नहीं देखा होगा, तो इसी बात पे इस वीडियो को लाइक करना तो बनता है। तो यहाँ पे अब कार्डबोर्ड के एजेस बिल्कुल भी नज़र नहीं आने चाहिए क्योंकि ये अपने डीआईवाई को एक अच्छा लुक नहीं देंगे। सो डेफिनेटली हम यूज़ करेंगे अपने टिश्यू पेपर का, जैसा हम हमेशा करते हैं, और फेविकॉल प्लस वाटर को मिक्स करेंगे और उसको ब्रश की मदद से यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे, जिससे इसके कॉर्नर्स अच्छे से सील हो जाएंगे और ये बहुत अच्छा लगेगा। अब इसको हम ड्राई होने के लिए रख देंगे और जितनी देर ये ड्राई हो रहा है मैं आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग हैक बताती हूँ। तो मैंने सोचा मिरर के ऊपर थ्री डी वर्क करेंगे तो ये बहुत सुंदर लगेगा। तो थ्री डी वर्क के लिए अगर जस्ट इन केस आपके पास वॉल पुट्टी या फेविक्रिल मोल्डेड क्ले नहीं है तो आप इस तरीके से टिश्यू पेपर को पानी की मदद से रोल करके यहाँ पे इस तरीके की स्ट्रिप्स तैयार कर सकते हैं और इसको अपनी मनचाही शेप में मिरर के बाउंड्री पे, बेस पे हर तरफ अप्लाई कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे वॉल पुट्टी क्ले का यूज़ किया है जो बहुत ईजीली हम घर पे ही बना सकते हैं और इसका वीडियो आपको मेरे channel easy day to day art पर मिलेगा। मैं उस वीडियो को लिंक कर दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। उसमें मैंने होम डेकोर के बहुत से आइडियाज़ आपके साथ शेयर किए हैं और उसी वीडियो के दौरान मैंने आपको ये बनाना भी सिखाया है। सो मेक श्योर आप उसको ज़रूर देखना। अब यहाँ पे इस तरीके से पत्ती की शेप में मैंने इसको अरेंज कर दिया, एकदम ऐसे सनफ्लावर वाली फीलिंग आ रही है। और अब इस पर थोड़ी सी डिटेल्स को ऐड करने के लिए पेंसिल की मदद से मैं बीच में एक लाइन बना रही हूँ, जिससे इसका जो लुक है वो कैसा आएगा, वो कुछ ऐसा आएगा।
एकदम ही प्रॉपर पेटल्स का शेप। अब नेक्स्ट यहाँ पे मैं इसको हाथों की मदद से रोल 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 करूँगी एंड उसके बाद ये जो हमारा हैंडल है उसकी बाउंड्री पे हम इसको स्टिक करेंगे। सारी चीज़ों को फेविकॉल से ही मैंने स्टिक किया है। वॉल पुट्टी ना गाइज इतनी पसंद आ रही है मुझे क्योंकि जस्ट थर्टी या फोर्टी रुपीज़ का वन के जी का पैकेट आता है और उसमें इतने सारे क्राफ्ट्स बन जाते हैं ना कि क्या बताऊँ। और गाइस कुछ इस तरीके से मैंने इसका थ्री डी वर्क किया है कंप्लीट। तो अब इसको ड्राई होने के लिए एक अच्छा खासा टाइम देंगे एंड ड्राई होते ही हम करेंगे इसके ऊपर पेंटिंग करना शुरू। तो यहाँ पे पेंट करने के लिए बहुत सारे ऑप्शंस हैं, brown, green, blue, yellow, red, जो पसंद हो आपको वो कलर आपको अप्लाई करना है। लेकिन मैं इसको बहुत ही रॉयल टाइप का लुक देने की कोशिश कर रही हूँ, तो मैंने पहले ब्राउन का कोट अप्लाई किया है, बैक साइड पे भी पेंट कर लेना बाय the way. अब नेक्स्ट मैं यहाँ पे गोल्डन कलर का यूज़ कर रही हूँ और फोम का एक पीस लूँगी जो मेरा फेवरेट पार्ट है। यहाँ पे तो थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। हाँ, तो अब क्या करेंगे, फोम के ऊपर ये कि मैंने अपना गोल्डन पेंट लिया एंड मैं डैप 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 करूँगी एंड उसी के साथ हमारा ये बहुत ही रॉयल लुक वाला मिरर जो है वो रेडी हो रहा है। अरे नहीं नहीं, अभी पूरा नहीं हुआ है, मिरर तो लगाने दो यार। और इसी के साथ फेविकॉल से मिरर को लगाने के बाद हमारा फाइनल पीस कुछ ऐसा दिख रहा है। बहुत ही सुंदर सा हमारे kanhaji का मिरर शीशा डेकोरेट होके तैयार है। कितना ज़्यादा आनंद आया मुझे, मैं आपको बता ही नहीं सकती। आपको भी अपने kanhaji के लिए इसको ज़रूर बनाना चाहिए। और मैंने यहाँ पे अपने जो छोटे से मेरे कृष्ण जी हैं, जो मैंने डॉल को kanhaji के स्वरूप में सजाया हुआ है, उनको मैंने ये मिरर के आगे रखा था और इतने प्यारे लग रहे थे ना वो। आप लोग भी इसको ज़रूर बनाइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, Hare Krishna, Radhe Radhe.